नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। बॉलीवुड एक्टर Karan Deol को फिल्म इंडस्ट्री में आए अभी ज्यादा वक्त नहीं हुआ है और वे अपनी पर्सनल लाइफ में नेक्स्ट स्टेप लेने जा रहे हैं। जी हां, एक्टर अपनी गर्लफ्रेंड drisha acharya संग शादी करने जा रहे हैं और प्री वेडिंग फंक्शन चल रहे हैं और इस दौरान की फोटोज भी सामने आ रही हैं। हाल ही में कुछ फोटोज वायरल हुई हैं जिसमें काफी सालों बाद सनी देओल की वाइफ पूजा देओल नजर आ रही हैं। सनी देओल अपनी पर्सनल लाइफ में काफी रिजर्व रहते हैं और उनकी वाइफ भी ज्यादा नजर नहीं आती। वहीं पूजा देओल उन बॉलीवुड वाइफ्स में से एक हैं जिन्हें फैंस ने पब्लिक प्लेस या इवेंट में सबसे कम देखा है। इसके अलावा उनके बारे में भी लोग ज्यादा नहीं जानते हैं। और आइए सनी देओल के बेटे Karan Deol की शादी के मौके पर जानते हैं उनकी मां पूजा देओल से जुड़ी कुछ बातें। जी हां, पूजा देओल का जन्म 21 सितंबर को हुआ था। वे 65 साल की हो गई हैं और पूजा के पिता भारत से थे जबकि उनकी मां यूके से थी। वहीं पूजा देओल और सनी देओल ने साल 1984 में शादी की। सनी देओल की पहली फिल्म यानी कि बेताब थी जो साल 1983 में रिलीज हुई थी। यानी अपनी पहली फिल्म की रिलीज से एक साल बाद ही सनी देओल ने शादी कर ली थी। इस शादी से उन्हें दो बच्चे हैं। बड़े बेटे का नाम Karan Deol है जो बॉलीवुड में अपना डेब्यू कर चुके हैं और अब शादी करने जा रहे हैं। वहीं दूसरे बेटे का नाम राजवीर देओल है जिनके बॉलीवुड डेब्यू की अभी चर्चा हो रही है और पूजा देओल पेशे से एक राइटर हैं। इसके अलावा रिपोर्ट्स की माने तो वे फिल्म यमला पगला दीवाना में काम कर चुकी हैं जिसमें देओल फैमिली लीड रोल में थी। जी हां, शादी की बात करें तो सनी देओल संग उन्होंने सीक्रेटली मैरिज की थी और दोनों की शादी का पता दूर दूर तक नहीं हुआ था। वहीं रिपोर्ट्स की माने तो शादी के बाद सनी और पूजा के बीच दूरियां भी आई थी। इसकी वजह थी सनी देओल के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स, लेकिन दोनों ने अपने रिलेशनशिप को हमेशा रिजर्व रखा और विवादों से दूर रहे।